भाई गर्मियों का मौसम और प्रेरणा हिना के बारे में बात ना करे, ये तो बहुत नाइंसाफ़ी है। अपनी हेयर ग्रोथ जर्नी में मैंने आपको बताया था कि मेरे बाल बहुत रफ थे जिनको हिना ने बचाया था। आज भी हिना मेरे बालों का सेवियर है, इसीलिए मैं बहुत डिफरेंट स्टाइल से, डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से हिना का एप्लीकेशन अपने बालों के लिए करती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। लेकिन आज जो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, अगर आपने इसको एक बार ट्राई कर लिया तो there is no looking back. अगर आपको प्रीमेच्योर grey hair की परेशानी है, आपके स्कैल्प में डैंड्रफ है, आपके स्कैल्प पर इचनेस रहती है, कोई हेयर मास्क आप ढूंढ रहे हैं जो कि गर्मियों के लिए सूटेबल है, आपको ठंडा ठंडा कूल कूल फील करा सकते हैं, तो फिर यकीन मानिए ये बेस्ट ऑल्टरनेटिव है जो कि आप अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी हिना ऑरेंज शेड ना देकर डार्कर शेड दे, आपकी हिना में कोई परेशानी ना हो, टेक्सचर बहुत ही खूबसूरत हो, तो यही है वो वीडियो। ध्यान से देखते हैं, समझते हैं और फिर एप्लीकेशन करते हैं ताकि वापस आकर लिख सके कि प्रेरणा कमाल कर दिया। आइए जानते हैं what all needs to be done. यूं तो अकेले भी अक्सर गिर के संभल सकती हूँ मैं, तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकती हूँ मैं। कैसे? भाई बहुत आसान है। 40 लाख का हमारा परिवार है। अगर प्रत्येक वीडियो से 4 लोगों को भी बात समझ में आती है तो 500 से ज़्यादा वीडियोस हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली 2000 लोग, 2000 परिवार, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 8000 लोगों को ये बात समझ में आ चुकी है कि नेचुरल रेमेडीज़ का इस्तेमाल करके आप अपना पैसा बचाते हैं, एनर्जी बचाते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं कर पाते हैं अपनी, अपने लिए, अपने शरीर पर, और सबसे इंपॉर्टेंटली आपको गिल्ट नहीं होता है क्योंकि केमिकल का यूजेज कम होता है और एनवायरनमेंट को आप प्रोटेक्ट कर पाते हैं। कितनी कमाल की चीज़ है ना, इतने सारे बेनिफिट्स हो गए ये तो। तो अगर आप भी हमारा हिस्सा बनना चाहते हैं तो बहुत आसान है, नीचे एक लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दीजिए और आप भी हमारा हिस्सा हो गए। सिंपल। स्वागत है मेरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर, जहां पर हम जो फन कर रहे हैं ना, I am loving it. आप लोगों का एंगेजमेंट देखकर, इतने सारे प्यारे कमेंट्स देखकर, I am on cloud nine. जी हाँ, क्लाउड नाइन से ही आप लोगों के लिए मैं आज वीडियो बना रही हूँ। Thank you so very much for all the engagement. आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ बहुत आसानी से हिना से डार्कर शेड कैसे पा सकते हैं, प्रीमेच्योर grey hair को कैसे रिवर्स कर सकते हैं, स्कैल्प इश्यूज को कैसे एड्रेस कर सकते हैं। वो जो हिना आपने किचन में रखी है ना, जिससे अरे ऑरेंज कलर आ रहा है बालों में, बालों में हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, बस उसको निकाल लीजिए, आज उसी से डार्कर शेड अचीव करेंगे, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। कुछ चीज़ों को आपको डेफिनेटली ज़रूरत पड़ेगी, अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं है तो उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आराम से उनको ऑर्डर कीजिए और फिर ट्राई कीजिए। इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए जिस दिन भी आपको एप्लीकेशन करना है उससे एक रात पहले आपको प्रिपरेशन करना है और नेक्स्ट एप्लीकेशन के बाद जो खुशी आपको होने वाली है वापस आके हमारे साथ भी अवश्य शेयर कीजिएगा। भाई खुशी बांटने से बढ़ती है, हम आपके साथ बांट रहे हैं, आप हमारे साथ बांटिएगा, that will be really fun. तो जल्दी से शुरू करते हैं कि क्या करना है। जिस दिन भी आपको एप्लीकेशन करनी है उससे एक रात पहले आप एक पैन लेंगे, इसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली आधा लीटर पानी और इसमें आपको लेना है 4 टी स्पून टी लीव्स यानी कि चाय की पत्ती जो आप पी रहे हैं एग्जैक्टली उसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, not a problem at all. ये कंफ्यूजन नहीं रखना कि अरे वो वाली चाहिए, चाय पत्ती अच्छी नहीं होगी, this that. Be positive and do it, right. इसके बाद जब ये अच्छे से खौल जाए और अप्रॉक्सीमेटली तीन चौथाई रह जाए, जितना था उससे एक चौथाई कम हो जाए, इसको आप बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम प्रिपेयर करते हैं मिक्सिंग ऑफ पाउडर्स, जिसके लिए अगेन आपको लोहे की कढ़ाई चाहिए। प्रेरणा, क्या आप लोहे की कढ़ाई बोलते रहते हो? भाई आयरन कंटेंट आपके शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें खाना भी बनाइए, वो खाना खाइए ताकि शरीर को इंटरनली आयरन मिल सके और टॉपिकली भी ये आपके बालों में जाता है। क्या बोल रहे हो यार, ऐसा थोड़ी होता है। अभी दिखाती हूँ, रुको, अभी आपको सामने प्रत्यक्ष दिखेगा कि आयरन कंटेंट आपके बालों में डेफिनेटली पहुंचेगा। तो हमारा सबसे पावरफुल और सबसे पहला इंग्रेडिएंट यानी कि आयरन की कढ़ाई, इसमें आपको लेना है बाकी के सारे पाउडर्स। सबसे पहली चीज़ जो आपको लेनी है वो है ऑब्वियस हिना। जो हिना आप इस्तेमाल कर रहे हैं मार्केट बेस्ड, अ, असली पौधे वाला जो है वो आप यहाँ ले लीजिए, अप्रॉक्सीमेटली 200 ग्राम, ठीक है। इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच या एक बड़ा चम्मच, absolutely play with the ratio, no problem at all. Amla powder, अब आंवला पाउडर अगर एडिबल ग्रेड का आप लेंगे तो वो वैसे ही बहुत पावरफुल होता है, अदरवाइज जो आपके पास अवेलेबल है वो आप यहाँ ले सकते हैं। तीसरी चीज़ जो यहाँ पर आपको लेनी है वो है एक बड़ा चम्मच भृंगराज पाउडर। यकीन मानिए, एक बार बना के देखिए भाई, एक बार बना के देखिए, फिर आके बोल देना प्रेरणा गलत बोला था आपने, ऐसा कुछ नहीं हुआ। अगर एग्जैक्टली ऐसे ही बनाएंगे, ये तीनों पाउडर्स इतने पोटेंट हैं आपके बालों के लिए कि आपको किसी preity prerna की, किसी भी you know dermatologist की या किसी की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। You will be really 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 happy with the results. तो एक बार ट्राई करके देखिए, ट्राई करने में क्या जाता है ना। इसके बाद इसमें आपको लेना है आपका last ingredient which is pinch of black pepper, यानी कि काली मिर्च। काली मिर्च, जी हाँ, देखिए काली मिर्च तीखी होती है, होती है ना। तो पेपर क्या करता है, आपका ब्लड का सर्कुलेशन ऊपर लेके आता है। हमने बिल्कुल पिंच ऑफ इट लिया है तो ये प्रोसेस बहुत स्लो होगा, मतलब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली कि पूरा गश ऑफ ब्लड आपके बालों में आ गया और आप परेशान हो गए, ये बिल्कुल नहीं होगा। You will be really really relaxed and काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। अच्छे से सारे के सारे पाउडर्स को आप मिक्स कर दीजिए और जो डिकॉक्शन हमने रेडी किया था टी लीव्स का, वो छान कर आप थोड़ा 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 यहाँ लेंगे जब तक ये बहुत अच्छा सा तरल पेस्ट ना बन जाए। आपको इतना लेना है कि हल्का सा भीगा रहे, क्योंकि धीरे धीरे जो लम्प्स हैं वो इसमें डिजॉल्व होंगे, जो आयरन कंटेंट है वो इसमें आएगा। हम्म, कोई आयरन कंटेंट नहीं है, ठीक है ठीक है, अभी देखते हैं ना।
इन पाउडर्स को अच्छे से मिक्स करते हुए कुछ बातों का ख्याल आपको बहुत ध्यान से रखना चाहिए। सबसे पहले कि आप थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें पानी लीजिए ताकि जो लम्प्स फॉर्म होते हैं आप उनको ब्रेक करते हुए चलें, क्योंकि अगर लम्प्स बने रह जाते हैं, कई बार गांठें काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, जिसकी वजह से ये जो लम्प्स बनते हैं ये हिना का वेस्टेज ही होता है और किसी भी प्रकार से वो यूज़फुल नहीं होते हैं। ऑल्सो जब आप बाल धोते हैं तब भी वो काफ़ी ज़्यादा परेशानी करते हैं।
दूसरी बात कि आप पानी थोड़ा-थोड़ा करके डाल रहे हैं, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि आप ज़्यादा ना कर दें, क्योंकि अगर ये तरल हो जाती है तो फिर उसके बाद एक्स्ट्रा हिना लेना पड़ता है और भी बहुत सी चीज़ें करनी पड़ती हैं, जिससे कि हमारा जो डिकॉक्शन है वो ख़राब ही होता है। इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कीजिए।
आप इसको ओवरनाइट के लिए ढक कर रख देंगे और नेक्स्ट डे मॉर्निंग जब आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ काली सी परत आ रही है। ये तो आंवला है, ये तो भृंगराज है, उसके बिना बना के देख लीजिएगा। अगर आप प्लेन सिर्फ हिना लेंगे तो भी ये काली सी परत आती है, क्योंकि ये आयरन की जो कढ़ाई है उसकी एक लेयर यहाँ पर डिपॉजिट हो जाती है। अच्छे से मिक्स करने पर आप कंसिस्टेंसी देखिए हिना की, कभी बनी आपकी हिना ऐसी? और अगर बनी है तो यकीन मानिए उसमें या तो कोई मुल्तानी मिट्टी का कंटेंट होगा या फिर उसमें कुछ डिफरेंट चीज़ें डलती हैं, क्योंकि प्योर हिना इस टेक्सचर में नहीं आती है। ठीक है, तो आप अच्छे से जब मिक्स कर देंगे, दिस इज़ द मैजिक जो आपको अपने बालों में लगाना है। बालों में लगाने की प्रक्रिया आपको कई बार बता चुकी हूँ, स्पीड से दोबारा बताती हूँ। अपने बालों को पहले सुलझा लीजिए, क्योंकि हिना डिहाइड्रेटिंग होता है, इसीलिए आपके बालों को और ज़्यादा उलझा सकता है। सो जस्ट प्रिकॉशनरी आप अपने बालों को सुलझा लेंगे और उसके बाद सेंटर ऑफ योर हेड यहाँ से स्टार्ट करेंगे हिना का एप्लीकेशन। अच्छे से एक बन बनाएंगे और उसके अराउंड इसको लपेटते रहेंगे अपने बालों को। अच्छे से पूरे बालों में लगा लेने के बाद आप शावर कैप पहनेंगे। टेक योर टाइम, कोई जल्दी नहीं है, रिलैक्स वे में कीजिएगा। हर एक स्ट्रैंड को, हर एक रूट तक इस मास्क को पहुंचाइएगा और फिर व्हेन यू आर डन आप मास्क पहनेंगे, शावर कैप पहनेंगे और रहने देंगे।
एप्लीकेशन के लिए जिन बातों का ख्याल आपको बहुत ध्यान से रखना चाहिए वो है नंबर वन, अगर आप grey hair के लिए इस एप्लीकेशन को कर रहे हैं तो प्लीज़ अपनी जड़ों पर भी और अपनी पूरी लेंथ पर भी बहुत ध्यान से कंसंट्रेट करते हुए इस एप्लीकेशन को कीजिए। अगर आपको प्री मैच्योर grey hair की समस्या है तो आपको अपनी जड़ों पर बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि वहीं पर आपकी कार्ट्रिज को ये रिफिल करता है, ब्लड का सर्कुलेशन बुलाता है और आपकी जो भी समस्या है स्कैल्प से संबंधित, जैसे कि डैंड्रफ हो सकता है, आपके स्कैल्प पर इचिनेस हो सकती है, आपका स्कैल्प हेल्दी नहीं है, छोटी-छोटी फुंसियाँ आपके स्कैल्प पर होती हैं, इन सभी चीज़ों को ये मास्क आसानी से कवर कर सकता है, आपकी परेशानी को एड्रेस कर सकता है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको दे सकता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही सिंपल सी जानकारी जो मैं यहाँ पर आपको देना चाहूँगी वो ये है कि यहाँ पर मैंने लाइट टी शर्ट पहनी है, लाइट कलर की। हो सके तो कोई पुरानी टी शर्ट लीजिएगा क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा दाग आ गए थे।
डन। इसके बाद मिनिमम तीन घंटे और maximum four to four point five hours is just sufficient. वैसे तो तीन घंटे सफिशिएंट होते हैं, पर अगर एक्स्ट्रा टाइम है तो चार साढ़े चार घंटे आप रख लीजिए। इसके बाद आप हेड वॉश कीजिए सिर्फ प्लेन वाटर से। समझ में आया? प्लेन वाटर वॉश होगा। उसके बाद आपको करना है, क्योंकि इस दिन आपने सिर्फ प्लेन वाटर वॉश किया, बाल एकदम डिहाइड्रेटेड ऐसे हो जाएंगे जैसे दिख रहे हैं। इसके बाद आपको अच्छे से चंपी करनी है रात के समय।
जम के चंपी करेंगे थ्रू आउट पूरे बालों में, लेंस पे भी करेंगे, भाई कलरिंग हुई है उन पे तो उसको आपको प्रोटेक्ट करना है और बालों को बांध कर रख देंगे ओवरनाइट के लिए। ऑब्वियसली अगर नहीं कंफर्टेबल है तो दो से तीन घंटे प्लीज़ रखिए, it is like securing the colour. और उसके बाद जब आप हेड वॉश करेंगे शैम्पू से प्रॉपरली, जैसे आप करते हैं नेक्स्ट डे, तब आप देखेंगे कि आपके बालों में जो शाइन है, जो softness है, वो बाल जो ब्रिटल हो गए थे, बीच बीच से टूट रहे थे, वो रिपेयर हो गए। आप जो केराटिन ट्रीटमेंट, प्रोटीन ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं, वो घर पर इसी मास्क से आपको मिल जाएगा। पार्टी फंक्शन में जाना चाहते हैं उससे पहले कर लीजिए। आपको you know, um, आपको लग रहा है आपके बाल आर नॉट वेरी डिसिप्लिन्ड, तो आप कर सकते हैं। It is magic for your hair. So please make sure कि आप इसका भरपूर आनंद उठाएं, भरपूर फ़ायदा उठाएं, अपने बालों को अच्छा करें, बेहतरीन करें और अपने बालों के लिए ये छोटे-छोटे टास्क करते रहिए। कोई भी डैमेज आपके बालों को नहीं होगा, वो हेल्दी रहेंगे और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स देते रहेंगे। सो, आशा करती हूँ आपको ये पूरी प्रस्तुति पसंद आई है, आपको लगा है थोड़ी सी मेहनत हुई है, अगर लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं ऐसे ही मैजिकल चीज़ें लेकर आप लोगों के लिए आती रहूँगी और आपका एंटरटेनमेंट भी करती रहूँगी। So stay connected to Preity Prerna. I will see you in the next one.
गीले बाल, गीले बाल।
चलिए।